Sai को फाइनली पता चला कि Vinu जिंदा है और Virat उससे कुछ छुपा रहा है, बड़ी बात छुपा रहा है। जिसके बाद मन ही मन Sai करती है फैसला और कहती है, अगर आपने ये सब कुछ किया है तो मैं जल्द ही पता लगा लूँगी और वो दिन जो है वो Virat आप पर काफ़ी भारी पड़ेगा। इसके साथ ही साथ आज के episode में आपको ज़बरदस्त धमाल देखने को मिलने वाला है, जहां पर Sai जो है वो भवानी को उसकी औकात याद दिलाती नजर आ रही है। जी हाँ, वो कहती नजर आती है कि मुझे आपकी फैमिली में कोई इंटरेस्ट नहीं है, क्योंकि यहाँ पर भवानी Sai को बहुत उल्टी सीधी बातें बोलती है और कहती है दूसरे के पति को छीनना बंद कर दो। और फिर यहाँ पर जो भवानी है उसको बहुत ही बुरी तरीके से जलील करती है। यहाँ पर जो Sai है वो वो कहती है कि इतने सालों पहले जो आप सबने किया है ना, अब उसके बारे में आप लोग याद ना दिलाओ तो ज़्यादा बेटर है और अपनी फैमिली को खुद संभालो। भवानी जो है वो Sai को धमकी देती है कि मैं तुम्हें यहाँ से निकलवा भी सकती हूँ, शहर से बाहर कर सकती हूँ। जिसके बाद Sai जो है वो कहती है जो करना है कर लो। तो यहाँ पर जो भवानी है वो कहती है कि अब तुम देखो। तो ये सारी चीज़ें जो है वो आज आपको episode में देखने को मिलने वाला है। इसके साथ ही साथ Pakhi का हंगामा देखने को मिलने वाला है, जहां पर आपको बता दें कि Pakhi जो है वो देख लेती है, आप सबको पता ही है कि Pakhi जो है वो देख लेती है Sai और Virat को गले लगते देख, तो वो बहुत ज़्यादा भड़क जाती है। यहाँ पर जब Virat आता है तो Virat भी बहुत परेशान होता है, वो करवटें बदल रहा होता है। लेकिन यहाँ पर जो Pakhi है वो उससे भी बहुत प्रॉब्लम होती है। वो सुबह का इंतज़ार कर रही होती है कि कब सुबह हो और वो घर में बवाल करे। तो बस यहाँ पर सभी लोग होते हैं और वो घर में बवाल करती नज़र आती है। जब Virat जो है ये बात कहता है Vinayak से कि Vinayak आप जाओ, Sai आंटी के घर जाओ, वहाँ पर प्रोजेक्ट वगैरह बनवा लो। और साथ ही साथ वो ये बोलता है क्योंकि Pakhi की तबीयत ठीक नहीं है। ये सुनते ही Pakhi आग बबूला हो जाती है और ऐसे लगता है जैसे उसे बस अब मौका मिल गया हो। वो कहती है कि अच्छा तो ऐसा करो तुम भी चले जाओ, क्योंकि यहाँ पर जो तुम लोगों ने किया है वो तो काफ़ी अजीब है। जो तुम लोग कैफ़े में सबके सामने एक दूसरे के गले लगकर बहुत ज़्यादा रो रहे थे, उन चीज़ों से अच्छा है कि तुम घर के अंदर चले जाओ, कम से कम वहाँ पर कोई देखेगा तो नहीं। ये सुनने के बाद भवानी आग बबूला हो जाती है और कहती है ये सब क्या चल रहा है, तुम लोग मेरे करियर को पूरी तरीके से बर्बाद कर रहे हो, मेरे पॉलिटिकल करियर का क्या होगा। एक तरफ शिवानी है वो अब जो है बच्चा पैदा कर रही है, दूसरा करिश्मा घर छोड़कर जा चुकी है और तुम लोग भरे बाजार जो है वो एक दूसरे को गले लगा रहे हो, ये क्या कर रहे हो तुम लोग। यहाँ पर गुस्से में Pakhi से वो कहता है कि जो तुम कह रही हो वो सच है, लेकिन ये पूरा सच नहीं है। तो चिल्ला चिल्ला कर Pakhi पूछती है हाँ तो बताओ पूरा सच क्या है। इसके बाद यहाँ पर जो Virat है वो बोलता है कि मैं बताना तो चाहता हूँ लेकिन, और फिर वो रुक जाता है यहाँ पर। तो अब जो सिचुएशन क्रिएट कर रही है उसे ऐसा लग रहा है कि जैसे Pakhi को सब कुछ बताने वाला है Virat, क्योंकि उसे ऐसा लग रहा है कि अब रहेगा तो Vinayak उसके पास ही, तो ये सच जो है वो उसको बता देगा। लेकिन आपको बता दें कि Sai को पूरी तरीके से सारी सिचुएशन पता चल चुकी है और Sai जो है वो Virat के साथ बहुत सारी चीज़ें करने वाली है, क्योंकि Sai को ये बात पता चल चुकी है कि Virat उससे Vinu का सच छुपा रहा है और वो इसका पता लगा कर रहेगी। और जिस दिन उसका पता चल जाएगा, उसने साफ-साफ कहा है कि Virat उस दिन आप जो है सोच भी नहीं सकते हो कि मैं क्या करूँगी। तो ये सिचुएशन होने वाली है। दूसरी तरफ करिश्मा का सच भी जो है वो जगताप ने पता कर लिया है और ये बात वो फ़ोन करके बताती है कि मुझे आप में कोई इंटरेस्ट नहीं है और ये इन्फॉर्मेशन आई है करिश्मा को लेकर, अब आपको देख लो क्या करना है। विराट को फ़ोन करती है। तो ये सारी सिचुएशन जो है वो अब आपको देखने को मिलने वाला है। फिलहाल सई को एहसास हो गया है कि Vinu जिंदा है और Virat छुपा रहा है। इस वीडियो में बस इतना ही। टीवी और बॉलीवुड से रिलेटेड खबरों के लिए FilmiBeat सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें।